सादत हसन मंटो दी कहाणी नुत्फा दा बाकी दा हिस्सा इनना सा समान ते इनने रिष्टे हुन देहन कि आदमी इना तु छुटकारा हासल करना चाए तब पूरी जिन्दगियों से कोशिष्ट बसर हो जाए पर इते रंडी दे को उठे हुते अजई कोई मुश्कल ने अपना लीडा लत्ता ते ट्रांक चुको अजकन मोड़े ते सुटो ते किसे होटल च जाके बड़े इति मनान आलतलाख दा कागजले के रवाना कर देओ एक गल होर रंडी नू समझन्च जेकर दिक्कत मैसूस होवेता उनू इस्तेमाल करन वड़े अजये कई आदमी मौजूद होणगे जिना देत जर्बयां तो फाइदा उठाया जा सकता है फिर गोणा वजोणा मुफ्त ऐयाशी दी ऐयाशी व्यादा व्याशी जी उकताया ता छड के चल दे बड़ो कोई इतराज नहीं करेगा कोई बुरा नहीं कहेगा सगो ओ जो शरीफन मरहबा कहनगे के स्वेर दा पुल्या शाम नू कार परताया रंडी नू लांती कहनगे जो चिंबड गई सी ते खुदावन दे करीम दा शुकर करनगे के उने ओ तो नजाद दवाई ते रंडी दी जंदगी चुई कोई पुचाल नहीं होदा ओदे लग खान रंडी नाल व्यादे फाइदे अकसर दस्ता रहेंदा सी बोतल नू बड़े खलूस नाल मू लगा के उनोंने रंडी यांदे कोठ्यां उत्ते वियोना जाना शुरू कर देता सी पर उने उना विच ओ गल खाले तक नी वेखी सी जिनांदे मुत्तलिक ओ अकसर अपने पठान दोस्त को लों सुनेया करदा सी खान नू सादिक दे दिलदा हाल चंगी तरहां पता सी उनों पता चल गया सी के उहीरा मंडी तो उकता गया है कामकाज चंगा है आमदन दी माकूल सूरत पैदा हो गई है इसलिए होन अपना कार बनोना चोंदा है जेस चोदीक मतलब लंगोट होन पोतडे होन चुला होए चिम्टा होए तवा होए उफल खरीदे तव सिदा कार पुजे शराब दियां बोतलान दी बज्याए डिदे भूधिं परяс़िए पढ़वन दी बज्याए श्रीफ श्रीफ लुखा नू मेले शुरू शुरू चिता खान अपने खास अंदास उन वज़े वाई आतकदमा तो रुकन दिया नरम नाजुक को शिश्यां करदा रहे पर जदो उनु पता चलिया कि उन्हें अपने महलेच किसे उनु कोई टुकवां रिष्टा लबन लीके आया था उनु बहुत कोफ्त होई सादे ये तुम क्या हिमाकत करने वाला है शादी वादी हर्गिज ना करना है ये दुनिया ऐसी है जहां किसी वक्त भी तुमको सुबा बदर या शहर बदर कर दिया जा सकता है मैं इतने साल कांग्रेस में रहा हूँ सुर्ख पोश तहरीक चलाने में इतना काम मैंने किया तुमको उसका अंदाज़ा ही नहीं हो सकता मैंने अपनी पॉलिटिकल लाइफ में सिर्फ ये सीखा है कि जिन्दगी में तुम जिसको भी शिरीक बनाओ अटैची केस की तरह होनी चाहिए जिसको तुम हाथ में उठा कर चलते हो या उसे वहीं छोड़ दो वो ज्यादा केमती नहीं होनी चाहिए कीमती चीजों को छोड़ देने का बड़ा गम रहता है सो बिरादर तुम शादी ना करो बाज आओ इस ख्याल से वो रंडी जिसके पास तुम जाती हो क्या बुरी है उससे इश्क करना शुरू कर दो ये कोई मुश्किल काम नहीं थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लो तो सब ठीक हो जाएगा सादिक ने करेलू के समदी और अतनाल व्यादे हाकच अपनी अंदलीला पेश कीतिया पर खान दे सामने उना दी कोई पेश ना चली सादिक तुम उल्लू है खुदा की कसम उल्लू है तुम हमारी बात नहीं मानता जिसके पास दो बीवी हैं अपने कभीले की तुम हमारी बात मानो हम तुमारा दोस्त है पठान है खुदा की कसम खाकर कहता है कि हम जूटनी बोलता ये दुनिया जिसमें हम जैसे मुखलिस आदमी को सुबा बदर करने वाले हाके मौजूद है उसमें रंडी के कोठे ही को अपना घर बनाना चाहिए हमको तो यहां बहुत आराम है तुम भी हीरा मंडी में अपना घर बना लो और आराम करो सादिक अजीबल जंच ग्रिफतार सी मैंनू मिलके ओ कंटा गला करदा रेंदा ओ हीरा मंडी दे सक्त खिलाब सी पर थोड़ी देर तो बाद मैं महसूस किता कि वेदा कायल हुंदा जा रहे है क्योंकि हुनो खान दियां कहियां हुयां गलाएं में सनादा सी जिम्योदे दिल लग चुकियां हुन सो एक रोज उने मैंनू किया मैं सारी उमर ठेकेदारी कीती है ते ठेकेदारी नाड़ोबद के बेमानी दा होर कोई काम नी हो सकता उदा अबल खोट उदा आखर खोट एजेया बजार है जिस कोई खरा सिकहा नहीं चल सकता सुने हैं बलायत वीचे जिना बढ़ू हैं जिनाच जेकर खोटे सिकहे पाये जान तो बार काड़ देनी हैं पर ठेकेदारी एजयी मिशीन है जिस जेकर खरे सिकहे पाये जान तक बूल नहीं करेगी, फॉरन बार कड़ देगी, मैंनों सारी उमरे ही कम करना है, कि मैं सिर्फ इत्थ ही ओने, तक क्यों न मैं ही रमंडी ची अपना कार बनावा, उथे खरे शिक्के चल दिये, पर उना दे इव्ज जो माल मिल दा है, उस ते सिर्फ खोटी-खोट मैं समयदा मेरी रूहानी तसकेन ले उत्थे दी, फिजाच चंगी रहेगी, फिर एक दिन उने मैंनों दस्याख खान बहुत खोश है, उदी अन दोनों बीवियां उत्थे सरहादच, उदे कर्च खोशन, उदी अलाद भी खोश है, उना दी खेर खेरियत अपने मैनेजर द कदे कदे उना हाकमा दे खिलाफ एक बियान अखबारां चे शाया करदेंदे, जिनाने उनों सुबा बदर कीता सी, ते अपनी रंडी नों सुना देंदे, उवी खोश हो जान दी है, उस रात गौन वजान दी मैं फिल गर्म हों दी है, ते खान मस्नद उते गाव तकी एदा सहारा लेके में बैठता है, जिस तरह एक तमाश बीन, उस्ताद साब ते मरासियान आल इस तरह अंगलां करदा है, जिवे उने नमी नमी तमाश बीनी शुरू किती है, उदी रंडी मुझरा कर दिया है, ते जेब चहात पाके उन्हों दस रुपेदा नोट देंदा है, फि ता समयता है, बड़े मज़ेदी चीज़ है, पर जदो रंडी नल व्यादा सुआल पैदा हुया, यानि खान साब ने सब मामला तियार कर देता, ते सिर्फ एक दूजे ने कबूल कर अंदी रसम बाकी रह गई, ता सादिक पिछे हट गया, खान अगबगूला हो गया, मेरे दुनिया ऐसी नहीं है, परवर्दिगार की कसम जिसमें शराफत से शादी की जाए, उसमें रंडी चंगी रहती है, तुम शरीफ ना बनो, याद रखो अगर तुम शरीफ बन गए, तो सूबा बदर कर दिये जाओगे, तुम हीरा मंडी में रहो, यहां सिर्फ एक सूबा ह जिसमें इस से तुम बदर नहीं किये जा सकते, इसलिए कि इसके साथ कोई हाकिम अपना रिष्टा काइम नहीं करेगा, तुम गदे हो, अपना घर यहीं बनाओ, इस से बेतर जगा तुमें और कोई नहीं मिल सकती, सादिक ने अपने महलेच एक जगा गल पकी कर ले सी, जरूर मानलेंदा, पर मेरा देल नहीं मानलेंदा, मैं हुने आश करांगा, एक रंडी दे कोलनी, कई रंडियां दे कोल जाया करांगा, तुम ने कई रंडियां दे जाना शुरू कार देता, उन्हों हुन कई ठेके मिल गए सी, उधे कोल दौलत दी बहलता सी, हीरा मंडी व वो खेड़ खेड़ दा रिया, मेरा ख्याल है शायद खान दी उस कोशेश दासर सी जो ने साधिक नू अपने सांचे चटा लणनी कीती सी, उच्वंदा सी अपने तजर्बियां दा न चोड़ो दे हलक वेच पाके उनू अपने वरगा बना लाई, पर उदा नतीजाए निकल मेरी दुनिया खोट दी दुनिया है, एस विच एक बटा सो हिस्सा सेमेंट होंदा है, बाकी सब रेत, तो भी जिस्च अधी मिटी होंदी है, मेरी ठेके दारीच जो इमारत बन दी है, उदी उमर जिकर कागज उपर पंजा साल है, तो जमीन उते दस साल होंदी है, मैं अपने लिप उखता कार्के में उसार सकदा, रंडियां ठीक हैं, मैं सुसाइटी देवस मलबेदा भी ठेक का ले रखे है, हर रोज एक लाएक बूरी टो के ठीकानी लगा देदा, उव बूरियां टो-टो के अपने दार निस्ट विछ ठीकानी ल ऌती हैं, मैं उनुम मिलना जुलना बंद कर देतै, वो बहुत बदनाम हो चुपके हैं सी, उनुपता सी के मैं उसनाल नराजा पर उन उन्हें मैंनों मनाउन दी कोशिश ना की ती, डेड़ साल दो बाद एक दिना चानव को मेरे कोड़ाया, अजया लगदा सी कि बहुत जरूरी गल कहनी चौनदा है, पर नहीं कह सकता, मैंनों पुछे कुछ कहना है, उन्हें जवाब देता है, हाँ, मैं व्या कर रहे हैं, किस एक रंडी नाल, मैंनों बहुत गुसा आया, बाकना, उन्हें बड़ी संजीदगी नाल किया, मैं मजबूर हो गया, मैं चड़ गया, मजबूरी किस गल दी, सादिक ने सिर चुका के किया, ओदे नुद्फा ठैर गया, इस सुनके मैं खामोश हो गया, उन्हों की कहा, कुछ जो समझ नहीं आउंदा सी, सादिक ने अपना चुकिया होया, सेर उठाया ते कहना शुरू किता, मैं मजबूर हो गया, व्या तो सिवा, उन्होर कोई चारा ने, सादिक ने उस रंडी नाल व्या कर लिया, पर उदे कोठे नो उन्हें अपना कार नहीं बड़ाया, उन्हा लोका ने ए रंडी जिना दी रोजी दा ठीकरा सी, बहुत धंगा फसाद कीता, पर उन्हें कोई परवार ना कीती, हजारां रुपए पानी दी तरह वहा देते, ते आखर काम्याब हो गया, उस रंडी दे पेटोई को कुडी पैदा हुई, उदे जनम दे छे मिने बाद लोका ने काम कार देना, जल्म करना ने चांदा, मैं खुद कारोबारी आदमी है, इन नुक्ते चंगी तरह समयदा हां, जा, खुदा मेरे इस नुत्फे दे पाग चंगे करे, पर वेक इनू नसीयत दिन दी रही, के किसे नर व्यादी गल्ती का दे ना करे, ये गल्त चीज पता ने जो कुछ मैं ब्यान कीता है, साधिके दे बारे ज्यादा है, जा, खान दे बारे, जो वी हुए, मैं नुए दोनों उसे साफ दे आदमी लग दे हन, जेस्ट तोड़ा बाओ गोपिनात है, ते इस दुनिया चे जित्थे सूबा बदर, ते शेहर बदर कीता जा सकता अजाई आदमी ज़रूर होने चाहिए दी हन, जेनानू सोसाइटी अपने ते अपने बनाई होई कानूना दे मूद ते थपड़ दे तोर ते कदे कदे मार सके, तानुआत